श्री राधे श्याम। 9 नवंबर 2024 शनिवार को श्री Gopashtami का पावन पर्व है। यह तिथि अत्यंत महिमावंत है। इस तिथि पर हमारे प्राणधन प्रभु प्रथम गौचारण करने के लिए पधारे हैं। तो यह तिथि मुख्य रूप से प्रभु की गौचारण लीला से संबंधित है। तो अपने वैष्णव जनों को क्या करना है? अपने को सबसे प्रथम तो गौ पूजन करना है, अवश्य करना है। कार्तिक मास में प्रतिदिन ही करें, न तो तीन तिथियां विशेष हैं गौ पूजन की कार्तिक मास में। बड़ी दीपावली को सवेरे गौ पूजन करे, गोवर्धन पूजा वाले दिन सवेरे गौ पूजन करे और Gopashtami को सवेरे गौ पूजन करे। तो 9 नवंबर 2024 शनिवार में श्री Gopashtami का पावन पर्व है। सवेरे गोमाता का पूजन करें और अपने घर में जो ठाकुर जी विराजमान हैं, इस दिन उनका ग्वारिया वेश में, ग्वाल के गोप के वेश में श्रृंगार करना चाहिए। प्रभु के शीश पर पाग बांधे, मोर पंख लगाए और ठाकुर जी का ग्वारिया वेश में श्रृंगार करे और प्रभु के पास में गैया पधराए। लकड़ी की भी गाय मिल जाती हैं, चांदी की भी गाय होती हैं, जो आपके पास उपलब्ध हों, और गैया ठाकुर जी के पास में सजाएं, ठाकुर जी के हाथ में डोरी दे दें, ठाकुर जी की कमर में श्रृंगी दे दें, हाथ में लकुटी दे दें। ये भावना कि प्रभु गौचारण के लिए जा रहे हैं, तो गैया पधराएं, ठाकुर जी को विशेष भोग लगाएं। प्रभु का उस समय तिलक होगा जब ठाकुर जी गौचारण के लिए जाएंगे। भोग रखें, तिलक करें और फिर ठाकुर जी गौचारण के लिए जा रहे हैं। राधा रानी के हाथ में छोटी सी फूल की डलिया दे दें। ये भावना है कि राधा रानी फूल बरसा रही हैं, ब्रज परिकर फूल बरसा रहे हैं। जो जन्माष्टमी पर नंद यशोदा जी ग्वाल बाल हम लोग लगाते हैं तो उनको भी पधरा दें। ये भावना है कि सब लोग आशीर्वाद दे रहे हैं, ठाकुर जी गौचारण के लिए जा रहे हैं। आरती करें, पूरे दिन गैया विराजमान रहे। तो Gopashtami का ये विशेष श्रृंगार है और Gopashtami का गोमाता का विशेष पूजन है। और इस दिन एक अपने महान आचार्य की तिथि है, श्री निवासाचार्य प्रभु जी, धनंजय पंडित जी और हमारे श्री निवासाचार्य प्रभु जी, जो साक्षात गौरांग महाप्रभु जी का ही द्वितीय स्वरूप है। तो उनका तिरोभाव भी होता है। vrindavan में गोपेश्वर महादेव के निकट ही निवासाचार्य प्रभु की कुंज है, तो उनकी समाधि पर भी प्रणाम करना चाहिए और उनके चरित्र का लिंक भी उस तिथि पर भेजा जाता है। तो यथासंभव जितना हो सके चरित्र भी श्रवण करना चाहिए। घर पर भी निवासाचार्य प्रभु जी के स्वरूप का पूजन करना चाहिए और उनको प्रणाम करना चाहिए। तो निवासाचार्य प्रभु जी की भी तिरोभाव तिथि इस दिन होती है। तो Gopashtami का उत्सव आप सभी लोग अवश्य मनाएं, गौ माता का पूजन करें, ठाकुर जी का गोपाल रूप में ग्वारिया वेश में श्रृंगार करें, गैया के गले में रस्सी बांध करके प्रभु के हाथ में दें और ये भावना करें कि वो गैया कोई और नहीं, हमारी इंद्रियां ही वो गाय हैं। आज हमारी इंद्रियों को प्रभु ने ग्रहण कर लिया है। अभी तक तो इंद्रियां स्वच्छंद होकर के पता नहीं क्या क्या खा रही थीं, पर अब ये इंद्रियां गोपाल के आनुगत्य में चलेंगी। अब गोपाल की सेवा में इंद्रियां काम आएंगी। इस भावना से Gopashtami का सबको पूजन करना चाहिए और सबको उत्सव मनाना चाहिए। तो सभी हरिभक्त वैष्णव जनों को श्री Gopashtami की अनेकों बार मंगल बधाई है।